सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 11 नवंबर के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं कि इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट ने पराली जलाने से निपटने के लिए धान की कौन सी किस्म विकसित की है? तो आंसर होगा पूसा 2090। तो पूसा 2090 ये भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान दिल्ली के द्वारा विकसित कम अवधि में अधिक उपज देने वाली धान की किस्म है। ये पूसा 44 की तुलना में केवल 120 से 125 दिनों में परिपक्व हो जाता है, जिसे परिपक्व होने में लगभग 155 से लेकर 160 दिन लगते हैं। जिससे क्या होता है, जिससे किसानों को अगली गेहूं की फसल के लिए अपने खेत तैयार करने के लिए लगभग 30 दिन और मिल जाते हैं, जिससे पराली जलाने की जरूरत कम हो जाती है। तो पूसा 2090 ये पूसा 44 का उन्नत संस्करण है और अच्छी पैदावार बनाए रखता है। उम्मीद है इस नए किस्म से दिल्ली एनसीआर क्षेत्र और देश के अन्य हिस्सों में पराली जलाने के खतरे को रोकने में मदद मिलेगी। तो ये नाम याद रखना, कौन सी किस्म है, पूसा 2090। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर बताइए, अभी हाल ही में शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस 2023 ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 10 नवंबर को। तो शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस वर्ल्ड साइंस डे ये हर साल 10 नवंबर को मनाया जाता है। लोगों को विज्ञान के क्षेत्र में और विकास के बारे में जागरूक करने के लिए ये दिन मनाते हैं। और इस बार की थीम है बिल्डिंग ट्रस्ट इन साइंस। अब आप पूछोगे एक नेशनल साइंस डे भी होता है, वो हम कब मनाते हैं? 28 फरवरी को मनाते हैं वो दिन। अब एक बार नवंबर के इंपॉर्टेंट डेज हम रिवाइज करें तो 1 नवंबर को वर्ल्ड वेगन डे था, शाकाहारी दिवस। 3 नवंबर को वर्ल्ड बायोस्फीयर रिजर्व डे, 5 नवंबर को सुनामी जागरूकता दिवस, 7 नवंबर को राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस और शिशु संरक्षण दिवस, 8 नवंबर को विश्व रेडियोग्राफी दिवस और 9 नवंबर को राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस, नेशनल लीगल सर्विस डे के रूप में मनाया। तो ये डेज इनको आप ध्यान रखना। बढ़ते आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट में मिट्टी कैफे का उद्घाटन किसने किया? तो आंसर होगा डी वाई चंद्रचूड़ ने। तो भारत के चीफ जस्टिस हैं डी वाई चंद्रचूड़ और अभी इन्होंने अन्य न्यायाधीशों के साथ भारत के सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट के परिसर में मिट्टी कैफे का उद्घाटन किया। ये नवनिर्मित कैफे पूरी तरह से दिव्यांग कर्मचारियों के द्वारा चलाया जाता है। कैफे के प्रबंधक दृष्टिबाधित ही है। इस मौके पर राष्ट्रगान भी सांकेतिक भाषा में गाया गया। ये कैफे एक एनजीओ के द्वारा चलाया जा रहा है जो विशेष जरूरत वाले लोगों के साथ काम करता है। तो याद रखना, सुप्रीम कोर्ट में भी मिट्टी कैफे का उद्घाटन किसने किया ये पूछेंगे तो सुप्रीम कोर्ट के हमारे जो चीफ जस्टिस हैं डी वाई चंद्रचूड़ ने। अच्छा, डी वाई चंद्रचूड़ से आपको याद आएगा, अब इनको एक अवार्ड मिला था, ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड। किसने दिया था? हार्वर्ड लॉ स्कूल ने दिया था। और अभी डी वाई चंद्रचूड़ ने ही ई निरीक्षण सॉफ्टवेयर भी लॉन्च किया था जो अदालत के फैसलों को 4 भाषाओं में अनुवादित करेगा। वो 4 भाषाएं कौन सी है? हिंदी, गुजराती, उड़िया और तमिल। तो ये पॉइंट्स भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे।
फिर बताइए, दुनिया के पहले ह्यूमनॉइड रोबोट सीईओ का नाम क्या है? तो आंसर होगा मीका। तो पॉलिश संचालित कंपनी है एक जिसका नाम है डिक्टाडोर, इसने मीका नामक दुनिया के पहले ह्यूमनॉइड रोबोट को सीईओ नियुक्त किया है। और ये जो डिक्टाडोर कंपनी है इसने हैंसन रोबोटिक्स के सहयोग से ये काम किया है। ह्यूमनॉइड रोबोट का मतलब क्या हो गया? जो ह्यूमन की तरह दिखता है, ह्यूमन के जैसे दिखने वाला रोबोट। और वैसे मैं आपको बता दूं, ये हैंसन रोबोटिक्स जिसने ये रोबोट बनाया है, इसने ही आपको याद होगा एक लोकप्रिय ह्यूमनॉइड रोबोट है सोफिया, उसको भी इसी ने बनाया था। तो याद रखना, अगर पूछे कि दुनिया का पहला ह्यूमनॉइड रोबोट अभी किस कंपनी का सीईओ बना है, तो एक पॉलिश कंपनी है डिक्टाडोर। अच्छा, इसी तरह से आपको याद दिलाऊं तो अभी दुनिया का पहला ह्यूमनॉइड रोबोट पी बॉट किसने बनाया था? तो आंसर होगा साउथ कोरिया ने। और अभी दुनिया की पहली मानव रोबोट प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन हुआ था कहाँ पे? जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। और ये प्रश्न अभी किसी एग्जाम में पूछा भी गया था। उसके अलावा अभी दुबई की अमीरात एयरलाइन ने दुनिया के पहले रोबोटिक चेक इन असिस्टेंट का अनावरण किया था और उस रोबोट का नाम है सारा। और आईआईटी मद्रास ने एक रोबोट है जिसका नाम है होमोसेप, ये डेवलप किया जो बिना मानव हस्तक्षेप के सेप्टिक टैंक साफ कर सकता है। और इसी तरह से आपको याद होगा मैनहोल की सफाई के लिए बड़े पैमाने पर रोबोटिक्स तकनीक का उपयोग करने वाला पहला राज्य बना था केरल, और वहां पे उस रोबोट का नाम था बैंडिकूट। वैसे देश का पहला एआई और रोबोटिक्स टेक्नोलॉजी पार्क, जिसे कहोगे आप आर्ट पार्क, ये कहाँ पे लॉन्च किया गया था? तो आंसर होगा बंगलुरु में। और आपको याद हो तो इसरो ने गगनयान मिशन से पहले एक अर्ध मानव रोबोट यानी कि हाफ ह्यूमनॉइड रोबोट को अंतरिक्ष में भेजने के लिए बनाया था। उसका नाम क्या है? उसका नाम है व्योमित्र। तो रोबोट से संबंधित ये कुछ पॉइंट्स हैं, वो भी आप ध्यान में रखना। बढ़ते आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में किसे अक्टूबर महीने के लिए ICC men's player of the month चुना गया? तो आंसर होगा रचिन रविंद्र को। तो अभी आईसीसी ने अक्टूबर महीने के लिए ICC men's player of the month चुना है न्यूजीलैंड के रचिन रविंद्र को। जबकि अगर हम बात करते हैं कि women's player of the month किसे चुना गया, तो वेस्ट इंडीज की जो कैप्टन है हेले मैथ्यूज, इनको अभी अक्टूबर महीने के लिए women's player of the month चुना है। और आईसीसी की बात करें इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की, तो स्थापना होती है 1909 में। हेडक्वार्टर है दुबई यूएई में। सीईओ जॉफ एलार्डिस हैं और इसके चेयरमैन हैं ग्रेग बार्कले, जो खुद न्यूजीलैंड से हैं। ध्यान रहेगा ये। बढ़ते आगे। फिर बताइए, कौन सा देश भारत को सुरक्षित देशों की सूची में शामिल करेगा? तो आंसर होगा ब्रिटेन। तो अभी ब्रिटेन सरकार ने बताया कि भारत को सुरक्षित देशों की सूची में जोड़ा जाएगा। तो इसके बाद क्या होगा? इसके बाद भारत से अवैध रूप से यूके जाने वाले नागरिकों पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लग जाएगा।
तो इस सूची में शामिल होने के बाद देश से अवैध रूप से यात्रा करने वाले भारतीयों की वापसी की प्रक्रिया तेज हो जाएगी और अवैध रूप से भारतीय प्रवासियों की ब्रिटेन में शरण मांगने की संभावना खत्म हो जाएगी। वैसे ब्रिटेन ये सुरक्षित देशों की सूची में भारत के अलावा जॉर्जिया को भी जोड़ेगा। अब बात ब्रिटेन की है तो ये रहा मैप में ब्रिटेन। तो कैपिटल हो गई लंदन, करेंसी है पाउंड स्टर्लिंग और प्रधानमंत्री ऋषि सुनक हैं। अभी आपको याद होगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सुरक्षा पर पहला शिखर सम्मेलन ये हुआ था यूके में और भारतीय मूल की एक स्कूली छात्रा हैं जिनको अभी लाइट पुरस्कार मिला था, जिनका नाम है मॉक्स रॉय। और कौन सी भारतीय कंपनी यूके में इलेक्ट्रिक व्हीकल बैटरी फैक्ट्री खोलेगी तो आंसर होगा टाटा। अच्छा, यूके के साथ हम कौन कौन सी एक्सरसाइज करते हैं? एक तो कोंकण एक्सरसाइज करते हैं और एक कोबरा वॉरियर एक्सरसाइज भी करते हैं। और ब्रिटेन के जो प्रिंस है हैरी, इनकी आत्मकथा आई थी ऑटोबायोग्राफी जिसका नाम है स्पेयर। तो इतने पॉइंट यहां से आप ध्यान रखना, बढ़ते आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में पहले चंद्र मिशन का नेतृत्व करने वाले अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री का निधन हो गया, नाम बताओ। तो आंसर होगा फ्रैंक बॉर्मन। तो अमेरिका के पूर्व अंतरिक्ष यात्री हैं फ्रैंक बॉर्मन, जिनका भी 95 वर्ष की उम्र में निधन हो गया। उन्होंने चंद्रमा की कक्षा में प्रवेश करने वाले पहले मानवयुक्त मिशन का नेतृत्व करके इतिहास रचा था और उस मिशन का नाम था अपोलो 8, जिसे कब लॉन्च किया गया था? 21 दिसंबर 1968 को। और वे चंद्रमा के सुदूर भाग का निरीक्षण करने और उसकी तस्वीर लेने वाले पहले तीन लोगों में से एक भी थे। ये फ्रैंक बर्मन इनका नाम है, लेकिन अभी इनका निधन हो गया। अच्छा, निधन में ही कुछ इंपॉर्टेंट नाम मैं आपको बता रहा हूँ जिनका भी निधन हो गया, जैसे कि डेनिस ऑस्टिन पावर पॉइंट बनाने वाले सॉफ्टवेयर डेवलपर थे, निधन हो गया। जॉन वॉर्नेक अडोब के सह संस्थापक थे, निधन हो गया। John B Goodenough lithium ion battery के आविष्कारक थे, निधन हो गया। और आप जानते ही 2019 में केमिस्ट्री का नोबेल पुरस्कार मिला था और अभी तक सबसे उम्रदराज व्यक्ति यही थे नोबेल पुरस्कार पाने वाले। उसके बाद गॉर्डन मूर इंटेल के सह संस्थापक थे, निधन हो गया। और इयान विलमोट डॉली भेड़ क्लोन के निर्माता थे, निधन हो गया। बिंदेश्वर पाठक सुलभ इंटरनेशनल के संस्थापक थे। टॉयलेट मैन ऑफ इंडिया के नाम से इन्हें जाना जाता है, निधन हो गया। और भारत के हरित क्रांति के जनक कहे जाते एम एस स्वामीनाथन, इनका भी निधन हो गया। बिशन सिंह बेदी पूर्व स्पिनर थे, इनका भी अभी निधन हो गया। तो ये ध्यान रखना, नाम इंपॉर्टेंट है सारे, बढ़ते आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मुख्य न्यायाधीश सम्मेलन ये किस राज्य में आयोजित किया गया? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश। तो अभी उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में चौबीसवां अंतर्राष्ट्रीय मुख्य न्यायाधीश सम्मेलन का आयोजन ये किया गया और इसमें चीफ गेस्ट थे मॉरिशस के उपराष्ट्रपति मैरी सिरिल एड्डी। और इस सम्मेलन में इकसठ देशों के मुख्य न्यायाधीश शामिल हुए। अच्छा, यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट सम्मेलन जो 2023 में हमने पढ़े थे वो सारे आपको रिवाइज करा रहा हूँ, ध्यान से सुनना। जैसे कि आपने पढ़ा था विश्व मसाला कांग्रेस का भी चौदहवां संस्करण हुआ था कहाँ पे? मुंबई में। और अंतर्राष्ट्रीय वकील सम्मेलन 2023 का आयोजन ये नई दिल्ली में हुआ, भारत में पहली बार हुआ। पहला हल्दी सम्मेलन हुआ अभी मुंबई में। और हल्दी से याद आएगा, भारत सरकार ने आधिकारिक तौर पर राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड की स्थापना कर दी है। अभी ग्लोबल मैरीटाइम इंडिया समिट का आयोजन ये मुंबई में हुआ, तीसरा संस्करण था। वर्ल्ड हेल्थ समिट का आयोजन अभी हुआ जर्मनी के बर्लिन में। विश्व बैंक विकास समिति की 108वीं बैठक ये हुई मोरक्को के मर्राकेश में। और इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का एक सौ इकतालीसवां अभी संस्करण जो आयोजन हुआ इसका, ये भारत में हुआ। भारत में भी कहाँ? मुंबई में। दूसरी बार हुआ ये भारत में। इससे पहले ये 1983 में हो चुका है नई दिल्ली में, ये जरूर ध्यान रखना। अभी सत्ताईसवां विश्व सड़क कांग्रेस का आयोजन ये चेक रिपब्लिक के कैपिटल प्राग में हुआ। और भारत किस स्थान पर पहली बार पेटा ट्रेवल मार्ट 2023 की मेजबानी करेगा? तो आंसर होगा नई दिल्ली में। पेटा मतलब हो गया पैसिफिक एशिया ट्रेवल एसोसिएशन। और कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री एसोसिएशन का उन्नीसवां सम्मेलन हुआ था अभी सिक्किम में, जिसका उद्घाटन किया था हमारे लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला जी ने। तो यहाँ से सम्मेलन समिट से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट 10 पॉइंट्स मैंने आपको रिवाइज करा, इनको ध्यान में रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी आठवें राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस की थीम क्या है? तो आंसर होगा Ayurveda for everyone on every day. और हर साल आप जानते हो भारत में धनतेरस के दिन ये राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस के रूप में मनाया जाता है। 2023 में इसका आठवां संस्करण है। और डे तो कोई फिक्स नहीं है, जिस दिन धनतेरस होती है धन्वंतरी की जयंती के दिन ये मनाते हैं हम। इस बार हमने 10 नवंबर को मनाया। पहली बार अगर जानना चाहो कब मनाया था, 28 अक्टूबर 2016 को। तो ये दिन आयुर्वेद के देवता भगवान धन्वंतरी के सम्मान में मनाया जाता है उनकी जयंती के दिन। तो ये थीम जरूर याद रखना आप, Ayurveda for everyone on every day. अगला प्रश्न देखते हैं। फिर बताइए अभी हाल ही में भारत और किस देश के बीच गेलेफू कोकराझार रेलवे लिंक परियोजना शुरू की जाएगी? तो आंसर होगा भूटान। तो भूटान के राजा हैं जिग्मे खेसर, जो कि अभी भारत की यात्रा पर थे। और इसी दौरान भारत के असम में कोकराझार और भूटान में गेलेफू के बीच प्रस्तावित रेल लिंक के लिए अंतिम स्थान सर्वेक्षण करने पर ये सहमत हो चुके हैं। तो ये भारत और भूटान के बीच पहला रेल कनेक्शन होगा जिसकी लंबाई होगी 57 किलोमीटर, जो 2026 तक बनकर तैयार हो जाएगा। ये परियोजना पूरी तरह से भारत सरकार के द्वारा वित्त पोषित है, यानी कि जितना भी पैसा लगेगा भारत ही लगाएगा। देखो भूटान की अगर बात करें तो कैपिटल थिम्पू हो गई, करेंसी चलती है न्गुलट्रम, इंडियन रुपी भी चलती है वहाँ पे, और प्रधानमंत्री हैं लोटे त्सेरिंग। तो ये था आज का आपका Current Affairs का सेशन। अगर वीडियो आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और दोस्तों के साथ में इसे शेयर ज़रूर करना। बाकी इनकी प्रैक्टिस के लिए क्विज बना दी जाती है आपकी crack, crack exam application में, PDF पे आपको वहीं मिल जाएगी। तो crack exam application का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अभी हम कल के Current Affairs का क्विक रिवीजन करते हैं, फिर सेशन एंड करेंगे।
तो पहला प्रश्न पूछा था अभी थर्टी सेवेंथ नंबर के जो नेशनल गेम्स हुए इसमें पहले स्थान पे कौन सा राज्य रहा, तो आंसर होगा महाराष्ट्र। फिर पूछा था कृषि समाचार निगरानी के लिए लॉन्च किया गया भारत का पहला एआई समाधान का नाम क्या है, तो आंसर होगा कृषि ट्वेंटी फोर इंटू सेवन। हाल ही में चर्चा में रहा क्लेयुचेव स्कॉय ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ, ये किस देश में है? रशिया में। फिर आपसे पूछा अभी क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 में कौन सा यूनिवर्सिटी टॉप पे रहा? चाइना का पैकिंग यूनिवर्सिटी। फिर पूछा association of mutual funds in India के नए सीईओ बने वेंकट नागेश्वर चसलानी। फिर पूछा भारत की रक्षा परियोजनाओं में 100% एफडीआई हासिल करने वाली पहली विदेशी कंपनी कौन सी बनी? साब, ये स्वीडन की कंपनी है। और फिर पूछा प्रलय बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया, ये किस प्रकार की मिसाइल है? सरफेस टू सरफेस वॉर करने वाली मिसाइल है। फिर पूछा मेग लेनिंग ये किस खेल से अभी इन्होंने संन्यास ले लिया? क्रिकेट, ऑस्ट्रेलिया की है ये, ऑस्ट्रेलिया की महिला क्रिकेट टीम की कप्तान, लेकिन अभी इंटरनेशनल क्रिकेट से इन्होंने संन्यास ले लिया। फिर बताओ राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस नेशनल लीगल सर्विस डे ये मनाते हैं कब? 9 नवंबर को। और फिर आपसे पूछा न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड का अध्यक्ष किसे बनाया गया, तो आंसर होगा डायना प्यूक टापू, और इस पद पर आने वाली ये पहली महिला है। अभी कल का होमवर्क प्रश्न देखते हैं और सेशन करते हैं। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था राइट टू वॉक लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना, तो आंसर होगा पंजाब। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।